bihar के पूर्व कृषि मंत्री Sudhakar Singh ने एक बार फिर से कृषि बिल का मुद्दा उठाया है। इसको लेकर उन्होंने कहा है कि वो राज्य में प्राइवेट कृषि बिल लाएंगे। उन्होंने कहा कि इस बिल को लेकर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव सहित पार्टी के दूसरे पदाधिकारी उन्होंने खुद व्यक्तिगत रूप से चर्चा की है और इस बिल से सरकार को लाभ मिलेगा। Sudhakar Singh ने एक बार फिर से ये कहा है कि जब वे कृषि मंत्री थे तो उन्होंने कृषि को लेकर कई सवाल जो है वो उठाए थे और इसके साथ ही इस क्षेत्र में सुधार को लेकर उन्होंने ये भी कहा कि मैंने कई योजनाएं भी बनाई थी। bihar आज कृषि क्षेत्र में काफी पीछे है और इस मामले में पंजाब के किसान बहुत आगे हैं और पंजाब वहां के किसान मंडी कानून के आधार पर ही bihar के किसानों से बहुत आगे है। बता दें आपको कि bihar में मंडी कानून साल 2006 में ही खत्म कर दिया गया था और आज इस कानून के खत्म होने से bihar के किसानों को कई लाभ जो है वो उन्हें नहीं मिल पा रहा है। तो आपको बताएं कि एक बार फिर से bihar के पूर्व कृषि मंत्री Sudhakar Singh ने कृषि बिल के मुद्दे पर सवाल उठाते हुए उन्होंने राज्य में प्राइवेट कृषि बिल लाए जाने की जो मांग है वो की है। साथ ही उन्होंने कहा कि इस बिल को लेकर डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव सहित पार्टी के कई पदाधिकारी हैं जिनके साथ उन्होंने व्यक्तिगत रूप से चर्चा की है और इस बिल के लाभ के बारे में भी Sudhakar Singh ने बताया है। और इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ न्यूज रूम से संवाददाता अरुण चौरसिया हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अरुण, एक बार फिर से पूर्व मंत्री Sudhakar Singh ने कृषि बिल का मुद्दा उठाया है और उन्होंने कहा है कि कृषि बिल जो है वो अगर खत्म नहीं होता तो bihar के किसानों को इससे काफी फायदा मिलता। क्या लग रहा है जो बयान एक बार फिर Sudhakar Singh ने दिया है, इसका असर bihar की राजनीति पर किस तरह से देखने को मिलेगा?
देखिए, निश्चित रूप से जब से कृषि मंत्री वो बने थे नीतीश कुमार, जब महागठबंधन की सरकार बनाई थी, आरजेडी के साथ जब नीतीश कुमार ने सरकार बनाई तो कृषि विभाग जो है आरजेडी कोटे में आई, जो पूर्व के सरकार में बीजेपी की कोटे में थे। तो Sudhakar Singh जो जगदानंद सिंह प्रदेश अध्यक्ष आरजेडी के उनके बेटे हैं, उन्हें ये जिम्मेवारी दी गई और उन्होंने कई बेबाकी से कई बातें रखी। कृषि को लेकर वो काफ़ी गंभीर दिखे और मंडी कानून को लाने के लिए काफ़ी तत्पर दिखे। यही वजह है कि चूंकि नीतीश कुमार की सरकार ने ही 2006 में मंडी कानून खत्म कर दी थी, यानी जो बाजार समिति चलती थी पूरे bihar में अलग-अलग जिलों में, उसको खत्म कर दिया गया। लेकिन Sudhakar Singh ने कहा था कि उस कानून को फिर से लाएंगे और जिस तरह से पंजाब हरियाणा में मंडी कानून है और इससे जो है वहाँ के किसानों को काफ़ी लाभ मिलता है, तो व्यक्तिगत रूप से ऐसा माना जाता है कि नीतीश कुमार इससे नाराज हो गए थे और यही वजह है कि दबाव के बाद उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था। लेकिन वो अभी भी किसान के इस मुद्दे को लेकर गंभीर दिख रहे हैं। कृषि मंत्री रहते हुए बिल पा बिल पेश नहीं कर पाए, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि जो विधायक का एक अधिकार होता है निजी बिल के रूप में कोई भी विधायक कोई भी बिल पेश कर सकता है, तो अब उन्होंने निजी बिल के रूप में इसे जो विधानसभा का शीतकालीन सत्र तेरह दिसंबर से शुरू होने वाला है उसमें पेश करने की बात की है, इसका ऐलान किया है। अब उन्होंने ये भी कहा है कि उन्होंने डिप्टी सीएम से भी इस पर चर्चा की है, तो आखिर आरजेडी की इस पर क्या रणनीति है, क्योंकि आरजेडी भी मानती है कि मंडी जो कानून है वो होना चाहिए।
जी
अब इस बिल का क्या होता है, क्या आरजेडी सदन में इसका समर्थन करती है या फिर नीतीश कुमार के साथ होती है, तो कहीं न कहीं एक मुद्दा फिर से निकल के आया है Sudhakar Singh के रूप में, इन्हों जो वो निजी बिल लाने वाले हैं, इस पर पक्ष और विपक्ष के रूप में निश्चित रूप से देखने को मिलेगा, जो राजनीति फिर से होगी।
बिल्कुल, शुक्रिया अरुण आपका तमाम जानकारी के लिए।